Hello everyone, मैं हूं डॉक्टर शिखा और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं ऐसे टॉपिक पे बात करूंगी जिसके नॉलेज जो है वो कई लोगों को नहीं है और ये जो है परमानेंट डैमेज कर सकता है आपकी बॉडी को, इवन डेथ का बहुत बड़ा कारण होता है। ये है stroke. कैंसर जैसी बीमारी और दिल की बीमारियों के बाद stroke तीसरे नंबर पे है जिससे कि दुनिया में बहुत ज़्यादा लोगों की मौत होती है। तो अगर हमें कुछ चीज़ों का पता हो, टाइम से हम वो चीज़ें कर लें तो हम अस्सी परसेंट डेथ जो है वो हम आ, बचा सकते हैं और जो परमानेंट डैमेज हो सकता है बॉडी को उसको हम उससे हम आ, रोक सकते हैं। तो पहले समझते हैं कि stroke होता क्या है। stroke जो होता है ये बेसिकली जब आपके ब्रेन में कुछ डैमेज हो जाए, जब आपके ब्रेन में प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिल पाती है, जो ब्लड ले जाती हैं आर्टरीज़ उसमें कोई ब्लॉकेज हो जाता है जिस कारण आपके ब्रेन के टिश्यू को, सेल्स को ब्लड नहीं मिल पाता, तो इस वजह से वो जो टिश्यूज़ हैं, सेल्स हैं, वो डैमेज हो जाती हैं और ये रिज़ल्ट करता है stroke में। ब्रेन जो है हमारी बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसके बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि ये हमारे जो कोऑर्डिनेशन है बॉडी के मूवमेंट्स है उसको कंट्रोल करता है, जो थॉट प्रोसेस होती है, इमोशंस होते हैं, लैंग्वेज होते हैं, उसको कंट्रोल करता है। साथ में ये जो हमारी बॉडी के फंक्शंस होते हैं जैसे कि सांस लेना, डाइजेशन, इन सबको कंट्रोल करता है। तो जब जो हमारी आर्टरीज़ होती हैं, जो खून की वेसल्स होती हैं जो ब्रेन पर जाती हैं, उसमें कहीं पर ब्लॉकेज हो जाए तो इस कारण जो ब्रेन की टिश्यू सेल्स होते हैं वहाँ पे प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाता है और इस वजह से जो सेल्स हैं वो मिनटों में उनकी डेथ होने लग जाती है और stroke इसी को बोलते हैं। अब बात करते हैं कि कितने टाइप्स के stroke होते हैं। ये बेसिकली दो मेन स्ट्रोक्स होते हैं, मेन टाइप्स होते हैं इसके। पहला होता है \ischemic stroke. Ischemic stroke जो होता है ये 87% जो केसेस होते हैं वो इस्चेमिक स्ट्रोक्स के होते हैं, देखे जाते हैं। इसमें होता क्या है कि वही ब्लॉकेज के कारण अगर कोई ब्लड क्लॉट हो जाए या फिर अगर आपकी नसों में प्लाक जमना शुरू हो जाए, फैटी डिपॉजिशन शुरू हो जाए, जिसकी वजह से जो खून का बहाव है वो कम हो जाता है या फिर पूरी तरह बंद हो जाता है और यही फिर आगे जाके आपके ब्रेन के सेल को डैमेज करता है।
इसको हम बोलते हैं इस्चेमिक स्ट्रोक। अब बात करते हैं दूसरे स्ट्रोक के बारे में। ये होता है हेमरेजिक स्ट्रोक। ये एकदम उल्टा होता है इस्चेमिक स्ट्रोक का। इसमें क्या होता है कि जो आपके ब्रेन वेसल्स होती हैं, जो खून की नलियाँ जो आपके ब्रेन में ब्लड सप्लाई करती हैं, वो अगर ब्रेन में उसका उस नलियों से, उन वेसल्स से अगर खून की लीकेज शुरू हो जाए या आपकी जो वेसल है वो फट जाए, तो इस कारण जो ब्लड है वो आपके ब्रेन के अंदर, ब्रेन के आसपास इकट्ठा हो जाता है और इस वजह से ये जो प्रेशर है, खून जो वहाँ पे जम जाता है, उस वजह से प्रेशर बनता है ब्रेन के सेल्स पे और ये एक तरह से उसको डैमेज कर देता है। ये देखा जा सकता है अगर आपको हाई बीपी रहता है या फिर आपको कोई इंजरी हो गई है चोट लगने के कारण, ये हेमरेजिक स्ट्रोक देखा जाता है। एक और टाइप का स्ट्रोक होता है जिसे हम मिनी स्ट्रोक बोलते हैं। ये उन दोनों मेजर स्ट्रोक से थोड़ा अलग होता है। इसे हम ट्रांजिएंट इस्चेमिक स्ट्रोक बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि कुछ देर के लिए आपके जो ब्रेन में सप्लाई होती है खून की, वो बन जा वो बंद हो जाती है या फिर कम हो जाती है, जिसके कारण आपको कुछ सिम्टम्स आ सकते हैं उस टाइम पे। ये जो टाइम होता है ये बेसिकली पाँच मिनट से कम का ही टाइम होता है, इतनी देर के लिए ही ऐसे सिम्टम्स आते हैं और उसके बाद ये सिम्टम्स अपने आप ही रिजॉल्व हो जाते हैं, आप बैक टू नॉर्मल आ जाते हो। तो इसको बोलते हैं मिनी स्ट्रोक, जो कि कुछ टाइम के लिए देखा जाता है। ऐसे में अगर आप आगे जाके हो सकता है आपको साल भर में या महीने में एक मेजर स्ट्रोक पड़ सकता है, तो इसीलिए अगर आपको ट्रांजिएंट इस्चेमिक स्ट्रोक आए तो इसे हल्के में बिल्कुल ना लीजिए और जैसे ही आता है आप एक बार डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए और इसका इलाज करवाइए, क्योंकि चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि आगे जाके आपको मेजर स्ट्रोक आ सकता है। अब बात करते हैं साइन एंड सिम्टम्स की कि इसमें क्या होता है, कैसे पता लगे कि स्ट्रोक के ये सिम्टम्स हैं और हम इसको कैसे अवॉइड कर सकते हैं। तो इसमें आ, सबसे पहले जो होता है आपका जो फेस होता है, अगर आप किसी को स्माइल करने के लिए बोलेंगे तो आपका जो आधा फेस है वो नीचे की तरफ झुक जाएगा। आप स्माइल करेंगे तो आधे लिप्स जो आपके हैं वो ड्रूप कर जाएंगे, ड्रूपिंग ऑफ लिप्स होगा। सेकेंडली, अगर आप किसी को बोलेंगे आप हाथ उठाइए दोनों अपने, तो फिर एक हाथ जो है जहाँ पर वीकनेस आ जाती है, एक हाथ जो है वो पूरी तरह ऊपर ना उठ के नीचे हो जाएगा, नीचे की तरफ आने लगेगा, पूरी तरह ऊपर नहीं उठेगा। तीसरा है, अगर आप किसी को कुछ बोलने के लिए बोल आ, बोलेंगे, जैसे कि कोई सिंपल सेंटेंस भी हो पर वो ढंग से नहीं बोल पा रहा है, स्पीच बहुत ज़्यादा स्लर्ड है, समझ में नहीं आ पा रहा है, ये एक और साइन है कि आपको ब्रेन के डैमेज होने लगा है। आ, तो इन चीज़ों को आप याद रख सकते हो। एक टर्म होता है FAST करके, FAST में एफ जो होता है वो रिप्रेजेंट करता है फेस ड्रूपिंग को। सेकंड है ए, ए जो होता है वो आर्म वीकनेस को रिप्रेजेंट करता है। एस जो होता है वो स्लर्ड स्पीच को रिप्रेजेंट करता है और टी जो होता है उसका मतलब होता है time to go to the doctor. तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको और कई साइन एंड Symptoms हो सकते हैं, जैसे कि आपको चलने में दिक्कत होगी, आपके जो चलेंगे तो बैलेंस नहीं बन पाएगा, लॉस ऑफ बैलेंस होगा। साथ में आपको एक आँख या दोनों आँखों से देखने में दिक्कत हो सकती है, या अचानक से आपको अगर सर दर्द हो गया बिना किसी कारण के, या फिर अगर आपको बॉडी के पूरे एक पार्ट में या फिर दोनों पार्ट में वीकनेस नज़र आए, तो ये सब जो होते हैं एक तरीके के साइन एंड Symptoms हैं जो कि इंडिकेट करता है कि ब्रेन में डैमेज हो रहा है। तो इसके लिए आपको तुरंत एक्शन लेना है बिना कोई मिनट गवाए। अब बात करते हैं इसके डायग्नोसिस की। आप अगर हॉस्पिटल में जाएंगे वहाँ पर सबसे पहले आपका सीटी स्कैन करवाया जाएगा ब्रेन का, एमआरआई करवाया जाएगा। इससे पता चलेगा कि आपके ब्रेन में कहाँ ब्लॉकेज है, कितना ब्लॉकेज है और कितना डैमेज हो चुका है, जिसके वजह से आपका ये सारे साइन एंड Symptoms आ रहे हैं और उसी के अकॉर्डिंगली आपको ट्रीटमेंट दिया जाएगा। बात करें हाई रिस्क की, तो हाई रिस्क जो है इसमें बहुत ज़्यादा मैटर करता है। जो लोग 55 साल से ऊपर होते हैं उनमें ये stroke की जो चांसेस हैं बहुत ज़्यादा होती है। सेकेंडली, जिनमें फैमिली हिस्ट्री रह चुकी है, मतलब आपके पापा को, आपके ग्रैंडफादर को अगर ये stroke की दिक्कत रही है तो फिर बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि ये आप पर पास ऑन हो सकता है। साथ में अगर आपकी जो लाइफस्टाइल है वो बहुत ज़्यादा इनएक्टिव है, आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं, आप खाना पीना आप बिल्कुल ध्यान नहीं रखते हैं और तला भुना बहुत ज़्यादा खाते हैं, और साथ में अगर आपको कोई लाइफस्टाइल डिजीज़ हो, जैसे कि आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, डायबिटीज़ है, तो इन सब केसेस में ये stroke के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। साथ में अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा हो तो उन केसेस में भी ये हो जाता है stroke के चांसेस। अगर आप कोई ड्रग्स ले रहे हैं, जैसे कि हार्मोनल थेरेपी में लिया जाता है, तो उस केस में stroke के चांसेस बढ़ जाते हैं। साथ में अगर आप बहुत स्मोकिंग करते हैं या फिर आप अल्कोहल ज़्यादा मात्रा में लेते हैं और बहुत बार लेते हैं, तो फिर इस केस में भी stroke के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ये बात हुई हाई रिस्क केसेस की। अब बात करते हैं कि हम इसे कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं डाइटरी बेसिस पे।
तो सबसे पहले आपको ध्यान देना होगा कि हाई रिस्क किसमें कौन-कौन है, जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर हो गया और डायबिटीज़ है और ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल है, तो आपको इसके हिसाब से अपने डाइट में चेंजेस करने पड़ेंगे। जैसे आप अपने जो डाइट है उसमें 50% जो है वो फल और सब्जियों को रखें। उसके बाद आप ग्रेन्स जो होते हैं होल ग्रेन्स लें। होल ग्रेन्स में जो फाइबर होता है, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये सब अच्छी मात्रा में होती हैं, प्रोटीन वगैरह, तो फिर ये आप अच्छी मात्रा में ले सकते हैं अपनी डाइट में। साथ में जो फल सब्जियां होती हैं इसमें vitamin A, vitamin B, C, सारे विटामिन्स जो हैं और फोलेट हो गया और आयरन हो गया, ये सब अच्छी मात्रा में दिखता है। तो फिर इसीलिए आप फल सब्जियों को ज़्यादा ज़्यादा लें। और इसके साथ साथ जो नट्स हो गए, सीड्स हो गए, जैसे कि पम्पकिन सीड हो गया, वॉलनट हो गए, अखरोट और बादाम हो गए, आप इसको अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। बात करें डेयरी प्रोडक्ट्स की तो आप लो फैट मिल्क और मिल्क के प्रोडक्ट्स ले सकते हैं। इसमें अच्छी मात्रा में protein, vitamin D, calcium, potassium ये पाया जाता है, तो आप ये लो फैट ले सकते हैं। इसके साथ साथ इसके साथ साथ आप अपने पानी का कंजम्पशन जो है वो कम से कम दो लीटर प्रतिदिन रखें। तो ये सब करने से आपका जो बीपी, शुगर ये सब कंट्रोल में आ जाएगा और जो stroke के चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं। सेकेंडली, अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा है तो फिर आप डाइटरी चेंजेस करके और एक्टिव रह के, एक्सरसाइज रेगुलर करके आप अपना वज़न कम कर सकते हैं और ये एक तरह से आपके जो stroke के चांसेस है उसको कम कर देगा। अगर आप बहुत ज़्यादा स्मोक करते हैं तो फिर स्मोक को बिल्कुल बंद कर दीजिए। अगर आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं तो फिर उसको आप लिमिटेड क्वांटिटी में कभी कभार ले सकते हैं। जो रेड मीट होते हैं या फिर जो प्रोसेस्ड मीट होते हैं इसको आप जितना अवॉइड कर सके करें, क्योंकि ये एक तरह से आपके जो यूरिक एसिड है, कोलेस्ट्रॉल ये सब बढ़ाता है, तो इसको आ, कम खाइए या अवॉइड करिए। साथ ही साथ आप जो पोटेशियम रिच फूड हैं वो लें, जैसे कि केले हो गए, टमाटर हो गए, जामुन हो गया और जो खरबूजे हो गए, तो इन सब में पोटेशियम ज़्यादा होता है, तो ये आपके एक तरह से बीपी को कंट्रोल करने में काम आता है। तो ये सब डाइटरी चेंजेस करके आप अपना जो हाई रिस्क केस है इसको आप कम कर सकते हैं, stroke से बच सकते हैं। इसके साथ साथ जो सफ़ेद चीज़ें होती हैं जैसे कि नमक हो गया, चीनी हो गई और मैदा हो गया, इनसे बचें, ये अपनी डाइट में बहुत कम लें और तेल की क्वांटिटी को भी कम करें।
तो ये था मेरा एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि stroke कैसे होता है, कितने टाइप्स होते हैं और ये आप छोटी छोटी जो बातें हैं, Symptoms हैं, इनको ध्यान में रख के, सतर्क रह के आप किसी की जान बचा सकते हैं या फिर उसको परमानेंट डैमेज से बचा सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।